हेलो एवरीवन, कैसे हैं सभी? आई होप सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे। Class 10th से trigonometric identities से एक्सरसाइज 11.1 का फोर्थ क्वेश्चन आज मैं आप लोगों के लिए कराऊंगा। जैसा कि आप जानते हैं ये सारी trigonometric identities हैं, तो हमें इन्हें प्रूफ ही करना पड़ेगा, यानी कि क्वेश्चन दे रखा है आपको प्रूव that, ठीक है। तो चलिए बहुत जल्दी से एल एच एस वाला पार्ट ले लेते हैं। एल एच एस मतलब लेफ्ट हैंड साइड, सारे बच्चे जानते हैं। क्या दे रखा है बेटा? Cosec theta into under root में one minus cos square theta, ठीक है बच्चों। अब देखिए, जैसा आप सब जानते हैं, मैंने जो रूल्स बताए हैं उनके अकॉर्डिंग पहला रूल है कि अगर कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन ले लीजिए, तो कॉमन तो आ ही नहीं रहा है, तो मैंने कोसेक थीटा को कोसेक थीटा लिखा। दूसरा रूल ये कहता है कि अगर कोई trigonometric आइडेंटिटी लग रही है तो आप वो लगा लीजिए। तो one minus cos square theta क्या होता है, सब बच्चे जानते हैं, साइन स्क्वायर थीटा होता है। अब स्क्वायर चल रहा है रूट के अंदर, तो बेटा स्क्वायर से रूट हो जाएगा कैंसिल, क्या बचेगा? साइन थीटा अकेला, है ना। और कोसेक थीटा को हम क्या लिख सकते हैं? वन अपॉन साइन थीटा। आप सभी को पता है कि sine and cos are reciprocal to each other, तो हम कोसेक थीटा को वन अपॉन साइन थीटा लिख सकते हैं। साइन थीटा से साइन थीटा कैंसिल हो गया और आंसर आ गया वन, जो कि किसके इक्वल आ रहा है? आर एच एस के। तो ये लीजिए स्टूडेंट्स, यहाँ से आपका आंसर सॉल्व होता है। आर एच एस हमें वन ही लेके आना था। Got it? वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe करें। और बच्चों Offline Classes जितने भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहें वो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। Thank you.